Heat engine. Heat engine आपने देखे होंगे, जितने भी व्हीकल्स देखे हैं आपने, two wheeler, three wheeler, four wheeler, ship, aeroplane, industry या वर्कशॉप या लोकोमोटिव, जितने भी आपने देखे होंगे, जितने भी उसमें इंजन लगे होते हैं वो सारे के सारे Heat Engine होते हैं। और ये नहीं है, आपने इंडस्ट्री में देखे होंगे स्टेशनरी इंजन भी होंगे, स्टीम इंजन देखे होंगे, तो वो भी सारे ही Heat Engine होते हैं। तो Heat Engine एक्चुअल में क्या है कि Heat Engine एक मशीन है जो कन्वर्ट करती है हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में। वो कैसे करती है कि उसमें जो कंबशन ऑफ फ्यूल होता है, जहाँ आप कह लो भी कोल होता है, पेट्रोल होता है, डीजल, वो जनरेट करता है हीट। और वो हीट जो जनरेट करता है वो एक सूटेबल मशीन से जनरेट करता है। इसलिए जो हीट एनर्जी आगे हमें प्रोड्यूस होती है वो कन्वर्ट होती है यूज़फुल वर्क में, तो उसको हम कहते हैं भी मैकेनिकल एनर्जी में ये कन्वर्ट होगी। तो हीट एनर्जी Heat Engine जो आगे फर्दर डिवाइडेड होते हैं, फिर Internal Combustion Engine होते हैं और External Combustion Engine होते हैं। Internal Combustion Engine वो होते हैं भी जिनमें कंबशन ऑफ फ्यूल जो होती है takes place inside the engine cylinder होती है, और External Combustion Engine वो होते हैं भी जिनमें कंबशन ऑफ फ्यूल जो टेक्स प्लेस होती है आउटसाइड द इंजन सिलेंडर होती है। तो ये आगे फर्दर फिर डिवाइडेड हो जाते हैं, फिर रेसिप्रोकेटिंग टाइप इंजन होते हैं, Internal Combustion Engine जो होते हैं रेसिप्रोकेटिंग टाइप होते हैं, रोटरी गैस टरबाइन टाइप होते हैं, बैंकल टाइप इंजन होते हैं। ये सारे Internal Combustion Engine होते हैं। External Combustion Engine जो होता है वो वो स्टेशनरी टाइप होते हैं। इसमें स्टीम इंजन कह सकते हैं जो कि हम इंडस्ट्रीज़ में लगाते हैं, या आप कह लो भी बड़े बड़े पावर स्टेशन पे जो स्टीम इंजन लगते हैं, वो अगर स्टीम इंजन है जैसे हाइड्रो प्लांट्स पे कह लो आप, शुगर मिल्स में कह लो, जो हम क्या कहते हैं जहाँ पे भी आपकी स्टीम टरबाइन जो है स्टीम से काम करती है, शिप में जितने भी इंजन लगते हैं वो स्टीम इंजन होते हैं, वो External Combustion Engine टाइप होते हैं। इसी तरह ये ये आगे फिर फर्दर डिवाइड हो जाते हैं। अभी Reciprocating Engine जो होता है अभी दो फर्दर डिवाइडेड हो जाता है, सी आई इंजन और S I engine. C I engine और S I engine, S I engine जो होते हैं Spark Ignition इंजन होते हैं, और ये सी आई जो Compression Ignition इंजन होते हैं। Compression Ignition इंजन का मतलब है कि ये Diesel Engine है। तो इनमें क्या होता है फिर liquid fuel is injected in the cylinder under high pressure, बहुत हाई प्रेशर पे इसमें जाती है। इसमें कार्बोरेटर नहीं लगा होता है, सी आई इंजन में कार्बोरेटर नहीं होता और इसमें डायरेक्ट हॉट एयर आती है इंजन सिलेंडर में और फ्यूल की सप्लाई होती है डायरेक्टली थ्रू इंजेक्टर। और एसआई इंजन में स्पार्क प्लग होता है जिसमें एयर और फ्यूल की मिक्सचर होती है और उसके बाद इसकी ऑटोमाइजेशन होती है, वेपोराइजेशन होती है और फिर करेक्ट प्रोपोर्शन में ये इंजन सिलेंडर में जाती है through the intake manifold. Intake manifold मतलब हम इसको वाल्व बोलते हैं, वाल्व। Two stroke में इसको पोर्ट बोलते हैं और Four Stroke में इसको वाल्व बोलते हैं, मैनिफोल्ड मतलब रास्ते को। और ये नेक्स्ट फिर फर्दर डिवाइडेड हो जाते हैं। फिर जैसे Two stroke engine क्या होता है, Four Stroke engine क्या होता है, सिमिलरली एसआई इंजन में Two stroke और Four Stroke इंजन क्या होते हैं। और टू हमारी जो मैं एक और चीज़ बताना चाहूँ आपको कि सी आई इंजन जो होते हैं उसमें ना कंप्रेशन रेशो जो होती है फोर्टीन रेशो वन होती है, fourteen ratio one diesel engine में, सी आई इंजन में। फोर्टीन रेशो वन का मीन्स है कि जो चार्ज आता है ना, जो फ्यूल और एयर की मिक्सिंग होती है और फोर्टीन रेशो वन में होती है। अगर एयर फोर बाय वॉल्यूम, अगर हम हमने एयर फोर्टीन के जी ली है तो एक किलो हमें फ्यूल चाहिए, डीजल चाहिए, तो वही हमें हमारी प्रॉपर मिक्सचर में जानी चाहिए ताकि हमारा इंजन जो है स्मूथली काम कर सके। तो सिमिलरली जो Spark Ignition सिस्टम होते हैं उसमें एट रेशो वन होती है, मतलब हम आठ किलो एयर लेते हैं और एक किलो पेट्रोल लेते हैं और फिर उसकी मिक्सचर को हम कार्बोरेटर में मिक्स करके आगे प्रॉपर रेशो में हम इंजन को भेजते हैं। और ये Two stroke और Four Stroke इंजन क्या होते हैं, फिर Two stroke इंजन जो होते हैं वो उसमें क्या होता है कि जो पावर स्ट्रोक होता है वो ईच रेवोल्यूशन पे, क्रैंकशाफ्ट की ईच रेवोल्यूशंस पे हमें पावर देता है Two stroke में। और ये 360 डिग्री जो है क्रैंक रोटेट करती है। 360 डिग्री जब रोटेट करती है तो इसमें चार हमारी प्रोसेसेस होती हैं, सक्शन, कंप्रेशन, वर्किंग और एग्जॉस्ट। ये चारों ही 90 डिग्री पे होती है। मगर Four Stroke में ये क्या होता है कि ये 180 डिग्री पे हर एक होती है। जैसे सक्शन 180 पे, कंप्रेशन 180 पे, सिमिलरली वर्किंग स्ट्रोक है वो भी 180 पे और एग्जॉस्ट भी 180 पे होता है। तो इसमें जो क्रैंक है दो बार रोटेट करती है और 720 डिग्री का एंगल जो है कवर करती है वो। इसलिए जो जो Two stroke इंजन होते हैं उसमें हमारे पोर्ट लगे होते हैं as compare to the valve. तो Four Stroke में हमारे वाल्व लगे होते हैं। तो Two stroke में जो क्रैंक जो है फुल्ली क्लोज्ड होती है और एयर टाइट होती है, मगर Four Stroke में ऐसा नहीं होता, वो सेमी क्लोज्ड होती है और एयर टाइट तो होती होती है मगर सेमी क्लोज्ड होती है। और जो Two stroke में है पिस्टन जो है बोथ साइड वर्क करता है, मतलब कि आप टॉप डेड सेंटर पे भी वो उतनी ही पावर देता है और बॉटम डेड सेंटर पे भी सेम पावर देता है। तो बट Four Stroke में ऐसा नहीं होता, Four Stroke में सिर्फ टॉप डेड सेंटर पे ही ये कंप्रेस करता है चार्ज को। तो Two stroke में जो फ्लाई व्हील होता है वो स्मॉलर होता है as compare to the four stroke पे। और फ्यूल जो होती है वो फुली कंज्यूम्ड नहीं होती Two stroke में as compare to the four stroke में, जो कि होती है फुल्ली कंज्यूम्ड हो जाती है। और वेट ऑफ द इंजन अगर हम एचपी के हिसाब से जाएँ तो Two stroke का कंपैरेटिवली लो होता है as compare to the four stroke engine पे। और सिमिलरली थर्मल एफिशिएंसी जो होती है हमारी वेरी लो होती है Two stroke में as compare to the four stroke engine. तो एग्जास्ट गैसेस जो हैं कंपैरेटिवली जो रिमूवल होती है वो Two stroke में कम होती है as compare to the four stroke में, क्योंकि Four Stroke में वो टू रेवोल्यूशंस में काम करते हैं और इसमें जो क्रैंक करती है वन रेवोल्यूशंस पे काम करती है। और वेट में अगर हम जाएँ तो वेट भी जो Two stroke का है वो कम होता है as compare to the four stroke engine के। तो ये ये सारी चीज़ें देखते हुए भी इस, ये जो हमारे Two stroke engine होते हैं ना, ये हाई स्पीड इंजन ही होते हैं, मगर जो Four Stroke इंजन होते हैं ये ऑल टाइप ऑफ स्पीड्स इसमें पॉसिबल है। जैसे कि आप कह लो भी हाई भी हाई स्पीड पे भी होते हैं और ये लो स्पीड पे भी काम करते हैं। इसमें एक और चीज़ मैं आपको ऐड करना चाहूँगा भी Diesel Engine जो होता है उसमें कार्बोरेटर नहीं होता है और इग्निशन कॉयल भी नहीं होती है और स्पार्क प्लग भी नहीं होता है। और इसमें ऐसा ही इंजन में हमारा कार्बोरेटर भी होता है, इग्निशन कॉयल भी होती है और स्पार्क प्लग भी होता है। और ऐसा ही इंजन सारे ही के सारे ऐसा ही इंजन जो होते हैं पेट्रोल और गैसोलीन पे वर्क करते हैं। और इसको हम ऑटो इंजन भी O double T O auto engine भी कहते हैं। और Diesel Engine जो होता है वो डीजल साइकिल को फॉलो करता है और इसमें जो फ्यूल होती है वो डीजल होता है। So thanks.